अजमेर संभा के सबसे बड़े जेनल अस्पताल में भी डायलेसिस नहीं होने के कारण आज तमाम मरीजव परिजन जिला कलेक्टेट पहुचे और उन्होंने जिला कलेक्टेट से डायलेसिस फिर से शुरू कराने की मांग की है मरीज वे परिजुनों का कहना है कि जेनल अस्पिताल में डालेसिस नहीं होने से मरीजों की तब्यत अध्यतिक बिगड रही है और उनकी सूजन भी आ रही है ऐसे में सभी मरीजों को अन्य अस्पिताल में शिप्ट किया जा रहा है जबकि डायलेसिस की मशीन संजीवनी द्वारा लगाई गई है लेकिन अग्यात कारणों के चलते मरीजों को डायलेसिस से नहीं दी जा रही ऐसे में जिला कलेक्टर ने जेनल इस्पताल के प्रशासन को बुला कर मरीजों को रहात देने के निर्देश दिये है और यह काम जल से जल कराने की चेतावनी दी है वहीं मरीज वो उनके परिजनों को आश्वस किया गया है कि डायलेसिस जल दी जेनल इस्पताल में शुरू किया जाएगा जिससे की उन्हें परिशानी का सामना नहीं करना पड़े जिवांस्या यह समस्या कुछ भी नियाए साब पांस साल से मेरे पिता जी नो डायलेसिस पेशेंट है तीन साल से उनकी डायलेसिस हो रही है जेलेन यह उस्पिटल में कोई दिकत कोई परिशानी नहीं थी सब चल रहा था जो नहीं हो रही है और सबसे बड़ा मॉट्व जो यह है कि डालेसी पेशेंट को एना जेल एन उसकी च्छत के नीचे बैस्ट में बैस्ट मिल सकती है क्यों क्यों बिलड बेंग चाहिए कभी कभी क्या होता है इंटल यानि कि अदर हरके होई सुईदा है वह चाहिए अब यह चीज़े आदुनिक और जगे नहीं है और इन पेशेंटों को सबसे बड़ी चार गंटे डालेसीस चीए वह नियमें रूप से नहीं मिल रही है तो पेशेंटों का जो हाला थना वह खराब होती जा रही है मैं प्रशाद से स्रिफ यह विंति करता हूं कि जल्दी से जल्दी जो भी सुचाई रूप से जेल एन ऑस्पिटल की छट के निचे डालेसीस चालू कराने का अनक आज आपका है मैं एक अलेक्टर साब के पास आया था उन्होंने जेल एन ऑस्पिटल के जो अधिकारी है जो भी अधिकारी है उनको बुलाया उनसे मिटिंग करी और हमारे को जल्दी जल्दी जो भी कारवाही करने का जो भी है उन्होंने आश्वासंद दिया है